गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का हमारा विषय है पाठ एक कहानी है भी। आज हम पढ़ रहे हैं पाठ एक कहानी यह भी। लेखिका है मन्नू भंडारी। देखिए नेक्स्ट पैसेज हम पढ़ेंगे। यहाँ से हम पढ़ेंगे पांच भाई पांच भाई बहनों में सबसे छोटी मैं, सबसे बड़ी बहन की शादी के समय मैं शायद सात साल की थी। लेखिका ने इस गद्यांश में क्या बताया कि अपने बचपन के दिनों को याद करते हुए बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। क्या बता कि पांच भाई बहनों में सबसे छोटी मैं थी, पांच भाई बहन थे, सबसे छोटी थी। सबसे बड़ी बहन की शादी जब हुई, उनकी बहन की शादी, तो उनकी उम्र कितनी थी? सात साल की थी। और उसकी एक धुंधली सी याद ही मेरे मन में है। लेकिन अपने से दो साल बड़ी बहन सुशीला और मैंने घर के बड़े से आंगन में बचपन के सारे खेल खेले, सतोलिया, लंगड़ी टांग, पकड़म पकड़ाई, काली टोपी। क्या कहा कि जो मेरी बहन है बड़ी सुशीला, मेरे से दो साल बड़ी हैं और उनके साथ मैंने मिलकर मेरे घर के आंगन में मेरे बचपन में जो सारे खेल थे, हमने जो बचपन में हम खेल खेलते थे, कौन कौन से खेल खेले, सतोलिया, लंगड़ी टांग, पकड़म पकड़ाई, काली टोली, तो कमरों में गुड्डे गुड़ियों के ब्याह भी रचाए। क्या कहा? गुड्डे गुड़ियों के साथ भी खेले और उनकी ब्याह भी रचाई, यानी शादी भी की उनकी पास पड़ोस की सहेलियों के साथ, यानी मेरे मोहल्ले की जो पड़ो, मेरे पड़ोस की जो सहेलियां थी उनके साथ मैंने ये सब खेल खेले। यूँ खेलने को हम अपने यूँ खेलने को हमने भाइयों के साथ गिल्ली डंडा भी खेला और पतंग उड़ाने, कांच पीस कर मांझा सूतने का काम भी किया। यूँ तो खेलने को हमने मेरे भाइयों के साथ गिल्ली डंडा भी खेला, पतंग उड़ाई, कांचा पीसकर, कांच पीसकर यानी कि जो पतंग की डोरी बनाकर उनको उड़ाने का, मांझा सूतने का काम भी किया। लेकिन उनकी गतिविधियों का दायरा घर के बाहर ही अधिक रहता था और हमारी सीमा थी घर। क्या बताया कि हम घर से बाहर, हमारी जो चार दीवारी थी, हमारा जो गतिविधि थी, जो हम काम करते थे, खेलते थे, घर की चार दीवारी के अंदर ही होता था। हमारी घर की चार दीवारी हमारा पूरा मोहल्ला होता था। हाँ, इतना ज़रूर था कि उस ज़माने में घर की दीवारें घर तक ही समाप्त नहीं हो जाती थी, बल्कि पूरे मोहल्ले तक फैली रहती थी। बताया कि हमारा पूरा पूरा जो मोहल्ला है, हमारा घर होता था, हमारे घर के अंदर तक ही हमें सीमित नहीं रखा जाता था, पूरे मोहल्ले में ही हम घूमते थे, खेलते थे। इसीलिए मोहल्ले के किसी घर भी घर में जाने पर कोई पाबंदी नहीं थी, बल्कि कुछ घर तो परिवार का हिस्सा ही थे। किसी भी घर में जाने की कोई पाबंदी नहीं थी। पूरा जो घर थे, जो मोहल्ले में उनके कुछ घर ऐसे थे, उनके परिवार ही थे।
आज तो मुझे बड़ी शिद्दत के साथ यह महसूस होता है, यानी कि मुझे बड़ा कष्ट होता है ये कहते हुए कि अपनी ज़िंदगी खुद जीने की इस आधुनिक दबाव ने महानगरों के फ्लैट में रहने वालों को हमारे इस परंपरागत पड़ोस कल्चर से विच्छिन्न करके हमें कितना संकुचित ऐसा है, असुरक्षित बना दिया है। क्या बता है कि लेखक ले, लेखिका ने बताया आज का महानगरीय जीवन हमारे जैसा आत्मीयतापूर्ण नहीं रहा जैसे हमारा बचपन था। आज सभी व्यक्ति बिजी हैं, व्यस्त हैं, किसी को फुर्सत नहीं है। आस पड़ोस के विषय में जानने के लिए किसी के दुख सुख में शामिल नहीं होते। आज का महानगरीय जीवन अत्यंत संकीर्ण, छोटा और आत्म केंद्रित हो गया, यानी कि अपने तक ही सीमित हो गया। यानी कि वर्तमान के जो फ्लैट जो कल्चर है, संस्कृति है, अपने तक ही सीमित है। एक दूसरे के अपनेपन की भावना को नहीं समझते, लेकिन वो खुद ऐसा हैं हैं संकुचित हैं और असुरक्षित अनुभव करते हैं। देखिए, मेरी कम से कम एक दर्जन आरंभिक कहानियों के पात्र इसी मोहल्ले के हैं, जहाँ मैंने अपनी किशोर अवस्था गुजारी, अपनी युवावस्था का आरंभ किया था। मेरी जो पहले आरंभिक जो रचनाएँ मैंने लिखी मेरे मोहल्ले की हैं और किशोर अवस्था अपनी युवावस्था का आरंभ किया, यानी कि जो बचपन से लेकर युवावस्था की अवस्था है वहाँ तक मैंने सारा जो काम अपने मोहल्ले में ही किया। एक दो को छोड़कर उनमें से कोई भी पात्र मेरे परिवार का नहीं है। क्या बता, मेरे परिवार का एक दो ही पात्र है, बाकी सभी मेरे मोहल्ले के ही पात्र हैं। बस इनको देखते सुनते इनके बीच में बड़ी हुई थी, लेकिन इनकी छाप मेरे मन पर कितनी गहरी थी, इस बात का एहसास तो मुझे कहानियाँ लिखते समय हुआ कि मैं कब बड़ी हुई। ये सब देखते हुए जो मेरे परिवार का जो माहौल था, जो हमारा बचपन था, खेलते कूदते, वो कब मेरे दिल में उतरते गए, वो गहरी जो छाप कब मेरे मन पर पड़ी, ये सब मैंने मेरी कहानियाँ लिखते हुए महसूस किया। इतना वर्षों के अंतराल ने भी उनकी भावभंगिमा, भाषा किसी को भी धुंधला नहीं किया। बिना किसी विशेष प्रयास के बड़े सहज भाव से वे उतरते चले गए। यानी कि इतनी दिनों के बाद जो भाव भंगिमा हमारा बचपन में जो बीता वो धुंधला नहीं हुआ, हमारी यादें यूं ही बनी रही, पता ही नहीं चला वो कब सहज भाव से मेरे दिल में उतरते चले गए। उसी समय के दा साहब अपने व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ पाते ही महाभोज में इतने वर्षों बाद कैसे एकाएक जीवित हो उठे, यह मेरे अपने लिए भी आश्चर्य का विषय था, एक सुखद आश्चर्य भी। क्या बताया कि जब लेखिका ने बताया कि आरंभिक जो कहानियाँ मैंने लिखी और उस समय जब कब मेरे मन पर गहरी छाप पड़ी जो मैंने बचपन में बिताया।
कि कब मैंने मेरे व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति करते हुए जब विपरीत अनुकूल परिस्थितियाँ पाते ही मैंने अपनी रचना महाभोज में उन सभी यादों को एकाएक करके जीवित वर्णन कर दिया। यानी मेरे लिए आश्चर्य भी था, हम सब के लिए, और एक सुखद आश्चर्य भी था। तो इसमें लेखिका ने अपने बचपन की यादों को लेकर एक महाभोज रचना लिखी है, जिसमें सारी घटनाओं का वर्णन किया है। धन्यवाद बेटा।